नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बता दने वाला हूँ पैन कार्ड से अधार कार्ड लिंक है या नहीं हमें कैसे चेक करना है दोस्तो बहुत सारे लोगों का पैन कार्ड डियक्टिवेट कर दिया गया है दोस्तो गवर्मेंट के गाइडलाइन के अनुसार 30 जुलाई 2023 तक जिनोंने पैन से अधार कार्ड लिंक नहीं किया था उनका पैन कार्ड दोस्तो डियक्टिवेट कर दिया गया है दोस्तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा pancard active है या deactivate है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको complete information देने वाला हूँ तो दोस्तो सबसे पहले हम लोग check करेंगे कि हमारा pancard से अधार card link है या नहीं दोस्तो उसके बाद ही हमें दोस्तो वहीं पर मालूम पड़ जाएगा कि हमारा pancard deactivate है या नहीं है तो दोस्तो मैं आपको इसी वीडियो में एक pancard से अधार card चेक करके बताऊंगा link है या नहीं और दोस्तो अगर inactivate है दोस्तो को ऐसे आपको inform होगा किस तरीके का notification आपको screen पर दिखाई देने वाला है तो सब कुछ इसी वीडियो में detail के साथ में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम लोग Google पर पैन आधार link status सर्च करेंगे आप अपने mobile phone या laptop के जरिए दोस्तो गूगल पर सर्च करेंगे यहाँ पे दोस्तो जैसे ही पैनादार लिंक स्टेटस सर्च करेंगे सबसे पहला ओला ओप्षन यहाँ पे लिंक आदार दोस्तो यह वाले ओप्षन पे हमें क्लिक कर देना है दोस्तो आप यह income tax के साइड पे डारेक्ट आपको डोस्तो रिडारेक्ट हो जाएंगे यहाँ पे दोस्तो आपको मेनू में आना है और दोस्तो जैसे ही किक लिंक करके दोस्तो यहाँ पे ओप्षन दिखाई देगा यहाँ पे आप जो है दोस्तो लिंक मैं आपको जूम करता हूँ थोड़ा link अधार status करके एक option आएगा दोस्तों यहाँ पे आपको click कर देना है दोस्तों net थोड़ा slow है आपको मैं आगए dashboard दिखाता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं link अधार status दोस्तों option आएगा है यहाँ पे हमें pan number और उसके नीचे दोस्तों आधार number यहाँ पे आपको आपको सारा detail मिल जाएगा thank you so much for watching the video thank you so much